सियासत में इन दिनों बगावत के सुर जोर शोर से सुनाई दे रहे हैं। जहां एक तरफ कांग्रेस में राजस्थान से लेकर पंजाब तक घमासान छिड़ा है, तो वहीं बीजेपी में भी मनमुटाव अब सियासी सतह पर आ चुका है। नौबत यहां तक आ गई कि दो राज्यों में तो सीएम बदलने की कवायद तक तेज हो गई। जी हां, कर्नाटक से लेकर त्रिपुरा तक कमल कमजोर होता जा रहा है।
बीजेपी के नेता एकजुटता का दावा करते हैं, लेकिन अंदर खाने पार्टी में जबरदस्त कलह मची है, जिसकी बानगी पिछले दिनों उत्तराखंड में देखने को मिली थी। वहीं अब उत्तराखंड की तरह ही कर्नाटक से लेकर त्रिपुरा तक बीजेपी अंतर कलह से जूझ रही है। तभी तो मुख्यमंत्री का चेहरा बदलकर कलह को खत्म करने की कवायद पर जोर दिया जा रहा है। पार्टी आलाकमान इन दोनों राज्यों में नेतृत्व परिवर्तन के विकल्प पर भी विचार कर रहा है। नेतृत्व ने दोनों राज्यों के मुख्यमंत्रियों को दिल्ली तलब किया है। पार्टी सूत्रों ने बताया कि शुक्रवार को शीर्ष स्तर पर त्रिपुरा को लेकर गहन मंथन हुआ है। इसी मंत्रणा के बाद राज्य के मुख्यमंत्री विप्लव देव को दिल्ली तलब किया गया है। पार्टी सूत्रों का कहना है कि या तो राज्य सरकार में बड़ा बदलाव होगा या फिर विप्लव देव की जगह उप मुख्यमंत्री विष्णुदेव वर्मन को सरकार का चेहरा बनाया जा सकता है। दरअसल त्रिपुरा में डेढ़ दर्जन विधायक मुख्यमंत्री की कार्यशैली से नाराज हैं। नेता लगातार उन्हें बदलने की मांग कर रहे हैं, इसीलिए आलाकमान भी इस पर विचार करने पर मजबूर है। मुख्यमंत्री के पास इस समय दो दर्जन से अधिक अहम विभाग हैं। माना जा रहा है कि सीएम का चेहरा बदला जा सकता है तो ये विभाग नए मुख्यमंत्री के पास जाएंगे। वहीं त्रिपुरा की तरह कर्नाटक के सीएम बीएस येदियुरप्पा पर भी हाईकमान ने अपनी नजर टेढ़ी कर ली है। आलाकमान के निर्देश पर सीएम बीएस येदियुरप्पा भी दिल्ली पहुंचे हैं। उनकी जल्द ही पार्टी अध्यक्ष नड्डा से मुलाकात हो सकती है। दक्षिण में बीजेपी के एकमात्र गढ़ कर्नाटक में भी येदियुरप्पा के खिलाफ सरकार और पार्टी में असंतोष है। बीते दो तीन महीनों में असंतुष्ट गुट के कई नेता पार्टी नेतृत्व से मुलाकात कर अपनी नाराजगी दर्ज करा चुके हैं। आलाकमान के सामने राज्य मंत्रिमंडल में बड़ा बदलाव या सरकार के चेहरे में बदलाव का ही विकल्प है। सूत्रों का कहना है कि दोनों ही राज्यों को लेकर अगले कुछ दिनों में फैसला हो जाएगा। अब देखना होगा कि बीजेपी दोनों राज्यों में कलह को खत्म करने के लिए क्या फैसला लेती है। DB Live की रिपोर्ट।